मंडियों में नए सोयाबीन की आवक शुरू हो चुकी है और उधर सोया तेल आयात के बाद अगस्त सितंबर मिलकर साढ़े पाँच लाख टन सोया तेल आयात होने का अनुमान है। डिमांड से अधिक सप्लाई होने की वजह से फिलहाल सोया तेल की तेजी थमती दिखाई दे रही है। सितंबर अंत से अक्टूबर में त्योहारों की शुरुआत होने से डिमांड सुधरने की उम्मीद है। वहीं महाराष्ट्र के सांगली में नए सोयाबीन की आवक का श्री गणेश हो गया है और आवक करीब डेढ़ सौ बोरी के आसपास बताई गई है। वहीं अगर भाव की बात की जाए तो भाव में भी कोई बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को नहीं मिली है। नया सोयाबीन 18 फीसद से 24 फीसद मॉइस्चर युक्त है और जिसका भाव क्वालिटी के अनुसार इक्यावन सौ नीचे में तो ऊपर में अट्ठावन सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बोला गया है। सोया तेल और डीओसी के भाव में कमजोरी से प्लांटों की खरीदारी भी कमजोर पड़ गई है। देश में एक सौ उन्नीस लाख चौंतीस हजार हेक्टेयर में फिलहाल सोयाबीन की बुआई पूरी हो चुकी है और सोयाबीन की बुआई अब तक पिछले वर्ष के बराबर है। ऊंचे भाव देख किसानों ने इस वर्ष भी सोयाबीन, कॉटन और सनफ्लावर की बुआई बढ़ाई है। अधिक बुआई के चलते इस वर्ष भी सोयाबीन उत्पादन बढ़ने का अनुमान लगाया गया है और अगर बाढ़ और बारिश से पाँच से दस फीसद अगर फसल को नुकसान भी हो जाए तो भी माना जा रहा है कि उत्पादन पिछले वर्ष से अधिक ही रहेगा। वहीं मौजूदा बकाया स्टॉक भी नई फसल आने से पहले तक पर्याप्त मात्रा में बताया गया है। सप्लाई डिमांड को देखकर जानकारों का कहना है कि फिलहाल सोयाबीन में बड़ी और टिकाऊ तेजी नहीं दिखाई दे रही। चुटमुट तेजी बनी रह सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में सोयाबीन की कीमतों पर दबाव बना रहेगा। Bureau report, market times TV.